आज हम लोग बनाएँगे chane ka saag, जिसे सिंधी में कहा जाता है pali, और उसके साथ बनाएँगे chawal ka doda, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। Sindhi famous dish pali and dodo.
Hello friends, मैं मुस्कान आहूजा और आपका स्वागत है मेरे चैनल hunarmuskanka पे। आइए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
Pali बनानी है तो उसके लिए हम लोग ले लेंगे chane ka saag, जिसे सिंधी में pali कहा जाता है। इस तरह से देखिए इसके लीव्स रहते हैं, तो हम लोग लीव्स अलग कर लेंगे। ये टाइम कंज्यूमिंग है, पर जो डिश बनेगी बहुत ही बढ़िया बनेगी। और ये जो पत्ते हैं बिल्कुल थोड़े समय के लिए ही अवेलेबल रहते हैं ठंडियों में, तो इसे ज़रूर बना के देखें। देखिए मैंने सब पत्ते अलग कर लिए हैं। इसे धो के अच्छे से वॉश करना है। इसमें साथ में डालना है हमें पालक। तीन हिस्से pali के लेने हैं, यानी chane ka saag के, तो एक हिस्सा पालक का लेना है। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम chane ka saag लिया है और उसमें डालूंगी 100 ग्राम पालक। इसे अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे। देखिए मैंने इसे वॉश करके रखा है। अभी कुकर ले लेंगे, उसमें डालेंगे ऑयल या घी 3 से 4 चम्मच। उसमें डालेंगे बिल्कुल बारीक कटा हुआ कांदा। मैंने यहाँ पे 3 ओनियन लिए हैं। इसे हल्का गुलाबी होने देंगे पहले। इसके बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च। 2 हरी मिर्च ली है, ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप 3 से 4 लें। इसे हमें हल्का ब्राउन होने देना है इस तरह से। इसके बाद इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने 3 टमाटर लिए हैं, रफली चॉप करके डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे सबसे पहले नमक। इसे अच्छे से मिक्स करके पकाना है। साथ में डालेंगे हल्दी और लाल मिर्च। ये 3 चीज़ें ही डालनी है, नमक, हल्दी, लाल मिर्च। इसे अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे जब तक टमाटर जो है अच्छे से पक जाए। आंच को मीडियम रखेंगे, जैसे ये जले नहीं और टमाटर पकता रहे। इसे मैश करते जाएंगे। देखिए टमाटर लगभग पक चुका है। तो अभी इसमें डालेंगे हम लोग pali यानी chane ka saag और पालक जो हमने धो के रखी थी वो।
ठंडियों में स्पेशली ये डिश जो है सब सिंधी घरों में बनती है। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ किसके किसके घर में ये बनती है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे साग पकता जाएगा वैसे वैसे ये देखिए श्रिंक होता जाएगा और इसमें से पानी भी निकलेगा। एक्स्ट्रा पानी नहीं ऐड करेंगे, इसी पानी में ही इसे पकाना है हमें। तो आंच को धीमा कर देंगे पहले और कुकर का ढक्कन बंद करके कम से कम तीन सीटियाँ लगवाएंगे आंच को तेज़ करके। जब तक सीटियाँ लगे, आइए इमली भिगो के रखेंगे। तो एक नींबू के साइज़ की मैंने इमली ले ली है। इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसे पानी में भिगो के रखेंगे। फिर इसके पल्प का इस्तेमाल करेंगे हम लोग। अंदाज़न एक कप के करीब पानी डाल के इसे भिगो के रख देंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अभी बनाते हैं हम लोग डोडा। तो उसके लिए ले लेंगे chawal ka aata, उसमें डालेंगे नमक और पानी डाल के एक सॉफ्ट आटा तैयार करना है। इसमें आप मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे जुअर का doda बनाया जाता है। इससे पहले मैंने वो वीडियो अपलोड किया है। तो जुअर का doda नहीं तो chawal ka doda दोनों बनाए जाते हैं इसके साथ। देखिए आटे को जब हम लोग गूंदते हैं तो उसे अच्छे से मसलना है हमें, तो जो डो बनेगा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और doda बहुत ही बढ़िया बनेगा और ब्रेक नहीं होगा उसे बनाने के टाइम पे। इस तरह से कट एंड फोल्ड की तरह इसे हमें गूंदना है। जैसे जैसे इसे गूंदेंगे तो वैसे वैसे ये सॉफ्ट होता जाएगा और स्मूथ भी। देखिए आटा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो आइए doda बनाना स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए चपाती के आटे से बिल्कुल सॉफ्ट होता है। हाथों में तेल लगा लेंगे और एक पोर्शन ले लेंगे। आधा हाथों पे फ्लैट करेंगे, बाकी आधा जो है तवे पे डाल के उस पर फ्लैट करना है। तो तवे पे पहले तेल लगा लेंगे। उंगलियों या हथेली की सहायता से इसे फ्लैट करते जाएंगे और इसे थोड़ा सा तेल डाल के दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। तेल लगा के अच्छे से दोनों तरफ से सेक लेंगे। जैसे मैंने बताया डोडे में आप इसमें ओनियन, टमाटर, हरी लहसुन, सूखी लहसुन भी डाल सकते हैं या इस तरह से प्लेन भी बना सकते हैं। दोनों ही बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो ये हमारा chawal ka doda तैयार हो गया है। और इमली को भी लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, तो इसे अच्छे से मैश कर देंगे और इसका पल्प अलग कर लेंगे।
देखिए, मैंने पानी को छान लिया है और इसका इस्तेमाल करेंगे हम लोग सब्ज़ी में। साग को मैंने तीन सीटी लगवा के बॉईल कर लिया है। कुकर का ढक्कन खोल के इसे हमें मैश करना है अच्छे से। तो पहले मैं इसे ही रफली मिक्स कर रही हूँ, उसके बाद इसे हम लोग बिलोने से अच्छे से मैश करेंगे, जिसे सिंधी में कहा जाता है मंदियड़ो। आप चाहें तो ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ट्रेडिशनल वे में बता रही हूँ तो उसमें हमें बिलोने का ही इस्तेमाल करना है और इसे अच्छे से मैश करते हुए इस तरह से देखिए ये कंसिस्टेंसी तक लाना है। टाइम कम हो तो हल्का हल्का ब्लेंडर इस्तेमाल करें, कंटिन्यूसली नहीं। और इसमें डालेंगे हम लोग इमली का पल्प। अच्छे से मिक्स करके एक बार उबाल आने देंगे, क्योंकि हमने इसमें इमली का पानी डाला है। और उसके बाद इस पे लगाना है हमें तड़का। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में ऑयल ले लेंगे, उसमें बिल्कुल बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे। इस तरह से लहसुन का तड़का लगा लेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है और बिल्कुल यूनिक सी इसकी टेस्ट एंड फ्लेवर है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। ये हमारी पल्ली तैयार हो गई है। और इससे पहले हमने बना लिया chawal ka doda, तो दोनों तैयार है। chawal ka doda, pali, उसके साथ थोड़ी सी मूली, काकड़ी और कांदा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यूनिक डिश है, बहुत ही टेस्टी है। जो मैंने बताया विंटर सीज़न में ही मिलती है, बिल्कुल कम समय के लिए। तो ज़रूर ये बार बना के देखें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बिल्कुल ऑथेंटिक सेम रेसिपी मैंने सिंधी में अपने चैनल hunarmuskanka sindhi पे भी अपलोड की है, ज़रूर चेक करें। और ऐसी और कौन सी वीडियोस आप मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे ज़रूर फॉलो करें और मेरी आने वाली नई वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें। और मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।